हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? This is Mukesh and welcome to IMEEE. आज हम बात करेंगे हाई स्कूल की फर्स्ट बुक First Flight का seventh chapter Glimpses of India का सेकेंड पार्ट Coorg. Coorg की बात करते हैं आज। Coorg is coffee country famous for its rain forest and spices. Coorg जो है वो एक कॉफ़ी का क्षेत्र है, कहवा का क्षेत्र है, जो कि अपने रेन फॉरेस्ट मतलब वर्षा ऋतु के वनों या सदाबहार वनों के कारण और मसाले के कारण फेमस है। Midway between Mysore and the coastal town of Mangalore sits a piece of heaven that must have drifted from the kingdom of God. Midway between Mysore and the coastal town of Mangalore. Mysore और जो तटीय कस्बा है मैंगलोर के बीच में एक छोटा सा जो स्थान है, sits a piece of heaven, जो एक स्वर्ग का छोटा सा टुकड़ा है, that must have drifted from the kingdom of God, जो अवश्य ही ईश्वर के राज्य से टूट कर आया हुआ है। This land of rolling hills is inhabited by a proud race of martial men, beautiful women and wild creatures. और यह जो पहाड़ियों की जो धरती है, वो पहाड़ों की जो धरती है वो उसमें बहुत ही युद्ध कौशल में निपुण लोग, सुंदर औरतें और जंगली जानवरों से भरा हुआ है। मतलब यहाँ पर जो लोग रहते हैं वो युद्ध कौशल में निपुण हैं, औरतें जो हैं वो बहुत ही सुंदर हैं और जो वाइल्ड क्रिएचर्स मतलब जंगली जानवर यहाँ पर पर्याप्त मात्रा में निवास करते हैं। Coorg और Kodagu, the smallest district of Karnataka, is home to evergreen rain forest, spices and coffee plantations. Coorg, जिसे हम दूसरे नाम कोडागू के से भी जानते हैं, जो कि कर्नाटक की सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट है, सबसे छोटा जिला है, is a is home to evergreen rain forest, जो एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, जो सदाबहार हरे भरे रेन फॉरेस्ट का घर माना जाता है, स्थान माना जाता है, स्पाइसेस का, मसालों का एंड कॉफ़ी प्लांटेशंस और हमारे कहवा का, कहवा की खेती के लिए जो फेमस है। Evergreen rain forest cover thirty percent of this district, और इस ज़िले में इसकी जो थर्टी परसेंट लैंड है उस पर एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। ड्यूरिंग द मानसून्स, और मानसून के दौरान it pours enough to keep many visitors away. Monsoon के दौरान यहाँ पर इतनी पर्याप्त मात्रा में बारिश होती है कि जो टूरिस्ट हैं, जो टहलने वाले लोग हैं, पर्यटक वहाँ पर नहीं आते हैं, उनको ये दूर रखती है। The season of joy commences from September and continues till March. यहाँ पर जो आनंद का सीजन है, जो आनंद की ऋतु है, वो सितंबर से शुरू होती है और मार्च तक चलती है।
The weather is perfect with some showers thrown in for good measure. यहाँ का मौसम बहुत ही अच्छा होता है, संपूर्ण होता है और जहाँ पर अच्छी मात्रा में बारिश होती है। The air breathes of invigorating coffee, और हवा में जो है बलदायनी, बल देने वाली, जीवन प्रदान करने वाली कॉफ़ी की महक आती है। Coffee estates and colonial bungalows stand tucked under tree canopies in prime corners. और कॉफ़ी स्टेट्स जो हैं, जो कॉफ़ी का क्षेत्र है, कॉलोनियल बंगलोज हैं। कॉलोनियल बंगलोज का मतलब उपनिवेशीय बंगलो जो हैं, वो छतरी नुमा पेड़ों के नीचे मुख्य कोने में बने होते हैं। The fiercely independent people of Coorg are possibly of Greek और अराबिक डिसेंट. जो स्वतंत्र रूप से जो वीर लोग हैं Coorg के, उनको संभावित रूप से ग्रीक या अरब के वंशज माना जाता है। आज वन स्टोरी गोज, जैसे कि एक कहानी बताती है, a part of Alexander's army moved south along the coast and settled here when return became impractical. एक बार क्या हुआ, अलेक्जेंडर की आर्मी का एक टुकड़ा साउथ की तरफ जाता, साउथ तट की तरफ जाता, दक्षिण तट की तरफ जाता, एंड सेटल्ड हेयर, और वो वहीं पर बस जाते हैं। व्हेन रिटर्न बिकेम इम्प्रैक्टिकल, और जब वो वापस होते हैं तो इम्प्रैक्टिकल, अव्यवहारिक हो जाते हैं। These people married amongst the locals and their culture is apparent in the martial traditions, marriage and religious rites. ये लोग जो हैं उन्होंने लोकल के ही, स्थानीय लोगों से ही शादी कर ली और उनका जो उनकी संस्कृति है वो स्पष्ट रूप से दिखाई देती है शादी कार्यक्रमों में, मार-, मार्शल ट्रेडिशंस जो उनके युद्ध कौशल हैं उसमें, एंड रिलीजियस राइट्स और उनके धार्मिक अनुष्ठानों में, धार्मिक परंपराओं में, which are distinct from the Hindu mainstream, जो हिंदू मुख्यधारा से बिल्कुल अलग है। The theory of Arab origin draws support from the long black coat with an embroidered waist belt worn by the Kodavas. और जो अरब ओरिजिन, जो अरब की उत्पत्ति का जो सिद्धांत है उसमें और ज़्यादा सपोर्ट मिल जाती है एक पोशाक के द्वारा, जो एक पोशाक वो लोग कोडावस के द्वारा पहनी जाती है, जो कमर पे कड़ी हुई है, ब्लैक कोट होता है और लंबा होता है उसके कारण, नोन एज कुपिया, जिसे कुपिया के नाम से जाना जाता है। It resembles the kufiya worn by the Arabs and the Kurds. और ये जो पोशाक वो पहनते हैं, जो लॉन्ग ब्लैक कोट पहनते हैं, एम्ब्रॉयडर्ड वेस्ट बेल्ट, जिन पर जो है कमर पे एक बेल्ट एम्ब्रॉयडर्ड होती है, मतलब कढ़ी हुई होती है, वो जिसको कुपिया कहते हैं, और वो कुफिया से मैच करती है, कुफिया से मिलती है, जो कि अरब के लोगों के द्वारा या कुर्ड्स के द्वारा पहनी जाती है। Coorgi homes have a tradition of hospitality and they are more than willing to recount numerous tales of valor related to their sons and fathers. Coorgi जो है उनके मेहमान नवाजी करने की उनकी परंपरा है। वो बहुत ही ज़्यादा इच्छुक होते हैं अपने पुत्रों के और अपने पिता की जो वीरता की कहानियाँ हैं उन्हें सुनाने में। The Coorg Regiment is one of the most decorated in the Indian Army and the first chief of the Indian Army General Cariappa was a Coorgi. जो Coorg रेजिमेंट है इंडियन आर्मी में उसको सबसे ज़्यादा पदक मिले हैं और जो इंडियन आर्मी के सबसे पहले चीफ थे वो जनरल करियप्पा एक कूर्गी ही थे। Even now Kodavas are the only people in India permitted to carry firearms without a license. और यहाँ तक कि मात्र अब कोडावस ही ऐसे लोग हैं भारत में जिनको बिना लाइसेंस के फायर आर्म्स रखने की स्वतंत्रता है, उनको फायर आर्म्स रखने की इजाज़त है। The river Kaveri obtains its water from the hills and forests of Coorg. जो कावेरी नदी है उसको पानी जो उसे मिलता है वो Coorg की पहाड़ियों और उसके जंगलों से मिलता है। Mahseer a large fresh water fish abound in these waters. Mahseer जो एक बड़ी और ताज़े पानी की मछली है वो यहाँ पर इन नदियों में पर्याप्त मात्रा में मिलती है। Kingfishers dive for their catch. Kingfisher जो चिड़िया हैं वो गोता लगाती हैं उसे पकड़ने के लिए। While squirrels and langurs drop partially eaten fruit for the mischief of enjoying the splash and the ripple effect in the clear water. जबकि जो छिप वो स्क्वेरल्स हैं, मतलब गिलहरियाँ हैं, लंगूर्स जो बंदर हैं, वो आधे खाए हुए फलों को ऊपर से नीचे पानी में गिराते हैं, उछाल का स्प्लैश उलीचने का या पानी के उछाल मारने का आनंद लेने के लिए, या पानी में जो एक तरंग जैसा इफेक्ट बन जाता है उसका आनंद लेने के लिए। Elephants enjoy being bathed and scrubbed in the river by their mahouts. और जो एलिफेंट्स हैं, हाथी हैं, वो नदी में नहाने और उनको रगड़ रगड़ कर नहलाने का आनंद प्राप्त करते हैं अपने महावत्स के द्वारा।
The most laid back individuals became converts to the life of high energy adventure with river rafting, canoeing, rappelling, rock climbing and mountain biking. जो वहाँ पर सबसे ज़्यादा आराम पसंद व्यक्ति होता है वो भी बदल जाता है हाई एनर्जी एडवेंचर में, बहुत ही ज़्यादा क्रियाशील, बहुत ही ऊर्जावान खेलों में बदल बदल जाता है। विद रिवर राफ्टिंग, वो रिवर राफ्टिंग करने लगता है, राफ्टर पे चलने लगता है, कैनोइंग जो है डोंगी चलाने लगता है, रैपलिंग ढालू जो चट्टान है, ढालू जो आपका पहाड़ी है उससे नीचे उतरने लगता है रस्सी के थ्रू, रॉक क्लाइंबिंग चट्टानों पर चढ़ने लगता है, एंड माउंटेन बाइकिंग और पहाड़ों पर जो है साइकिल चलाने लगता है, बाइक चलाने लगता है। Numerous biking trails in this region are a favourite with trekkers. और जो पैदल चलने वाले यात्री हैं उनके लिए यहाँ पर इस क्षेत्र में पैदल चलने वाली बहुत ही रास्ते अच्छे हैं। Birds, bees and butterflies are there to give you company. वहाँ पर चिड़िया, मधुमक्खियाँ और तितलियाँ हैं आपको साथ देने के लिए अगर आप वहाँ जाते हैं तो। Macaques, Malabar squirrels, langurs and slender loris keep a watchful eye from the tree canopy. अगर आप वहाँ पर जाते हैं तो मैकाक्स, मैकाक्स का मतलब होता है छोटे साइज़ का, मीडियम साइज़ का बंदर, मालाबार स्क्वायरल जो मालाबार गिलहरियाँ हैं, लंगूर हैं, और जो स्लेंडर लॉरिस मतलब एक प्रकार की पतली छिपकली जो है वो आप पर पेड़ों से, पेड़ों की छतरी नुमा पेड़ों से आप पर कड़ी नज़र रखती हैं। I do however prefer to step aside for wild elephants. लेकिन फिर भी मैं इस बात को प्राथमिकता देता हूँ कि जंगली हाथियों से दूरी बना के रखो। The climb to the Brahmagiri Hills brings you into a panoramic view of the entire misty landscape of Coorg. अगर आप ब्रह्मगिरी पर चढ़ते हैं तो वहाँ से आपको एक बहुत ही मर्म स्पर्शी दृश्य दिखाई देगा धुंधला Coorg के धुंधले लैंडस्केप का, Coorg के धुंधले जो प्राकृतिक दृश्य का एक बहुत ही सुंदर दृश्य दिखाई देगा, बहुत ही मर्मस्पर्शी दृश्य दिखाई देगा। A walk across the rope bridge leads to the 64 acre island of Nisargadham. और अगर आप एक रस्सियों के पुल पर चलते हैं और उससे आगे जाते हैं तो आप पहुंचेंगे 64 एकड़ के एक आइलैंड पर, निसागर धाम में पहुंचेंगे।
Running into Buddhist monks from India's largest Tibetan settlement at nearby Bylakuppe is a bonus. और फिर वहाँ से चलते हुए जो तिब्बतन सेटलमेंट है, जहाँ पर तिब्बतन, तिब्बत के लोग जो रहते हैं, बुद्धिस्ट मोंक जो रहते हैं, जो बुद्ध धर्म को मानने वाले सन्यासी हैं, वहीं पास में बिलकुप के पास में वो एक बोनस के रूप में होता है, मतलब वो आपको जनरल दिखाई ही पड़ जाता है। The monks in red ochre and yellow robes, जो सन्यासी लाल कपड़े पहने होते हैं और गेरुआ कपड़े पहने होते हैं, एंड येलो रोब्स और पीले कपड़े होते पहने हैं, are amongst the many surprises, वो बहुत आश्चर्यों के बीच में होते हैं। That wait to be discovered by visitors searching for the heart and soul of India, वो इंतज़ार करते हैं विजिटर्स के द्वारा ढूंढे जाने का, जो भारत के हृदय और उसकी आत्मा को जानना चाहते हैं, राइट here in Coorg, और वो यहीं Coorg में ही मिलते हैं। आशा करता हूँ आपको चैप्टर समझ में आया होगा। अगर ये चैप्टर आपको समझ में आया तो please like, share and subscribe my channel. Thank you.